जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। U Victor classes YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं फसल संकेंद्रण के बारे में, जिसको हम क्रॉप कॉन्सेंट्रेशन बोलते हैं। ठीक है, फसल संकेंद्रण क्या होता है इसको बहुत ही अच्छे तरीके से हम कवर करने वाले हैं आज की इस क्लास में। इससे पीछे वाली जो हमारी क्लास थी उसमें हमने कृषि उत्पादकता और कृषि दक्षता दोनों को बहुत ही अच्छे तरीके से हमने कवर करने की कोशिश की थी। जो कृषि उत्पादकता होती है वो एक व्यापक लेवल पर काम करती है, जबकि जो कृषि दक्षता है वो एक सीमित लेवल पर काम करती है। कृषि दक्षता को हम कृषि उत्पादकता के अंदर शामिल कर सकते हैं। ये हमने सारा सब कुछ कल वाली क्लास में बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा था कि जो कृषि उत्पादकता है वो उपज की मात्रा को दर्शाती है, वहीं जो कृषि दक्षता है वो कृषि के लाभांश को दर्शाती है कि कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना मार्जिन हो रहा है। ठीक है, अब फसल संकेंद्रण क्या होता है इसको हम अच्छे तरीके से कवर करने की कोशिश करते हैं। किसी फसल को अधिकतम सघनता से नियत स्थान व समय पर उत्पन्न करने से है। ठीक है, किसी फसल को अधिकतम सघनता, अधिकतम सघनता का मतलब होता है मैक्सिमम सघनता। मतलब आप जैसे किसी भी फसल को, जैसे आपका एक खेत है सपोज that, ठीक है, मैं उसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, एक बार इसको मैं पढ़ देता हूँ। किसी फसल को अधिकतम सघनता से नियत स्थान, नियत स्थान का मतलब हो गया एक निश्चित स्थान या एक निश्चित क्षेत्र या एक निश्चित खेत, वह समय, समय भी क्या है एक निश्चित है, जैसे रबी की फसल हो गई या खरीफ की फसल हो गई, पर उत्पन्न करने से है। इसका अभिप्राय है कि किसी क्षेत्र में तत्व विशेष का संकेंद्रण या घनत्व कितना है। ठीक है, अब देखो दो तरीके से सीन होता है यहाँ पर, मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। सपोज that आपका एक खेत ये है और एक खेत ये है, ठीक है, आपके दो खेत हैं, आपने इसमें भी गेहूं की फसल उगाई और आपने अपने इस खेत में भी गेहूं की फसल उगाई। आपने इस खेत में क्या किया कि बिल्कुल भी खाली जगह नहीं छोड़ी। ठीक है, आप इस खेत का जितना मैक्सिमम उपयोग कर सकते हो, जितना अधिकतम उपयोग कर सकते हो, आपने इस खेत का उतना अधिकतम उपयोग किया। जो आने जाने के लिए रास्ता था वो भी आपने मात्र एक पगडंडी के रूप में छोड़ा है। ठीक है, इस खेत का कोई भी कॉर्नर आपने खाली नहीं छोड़ा, कोई भी मतलब छोटा सा स्पेस भी आपने खाली नहीं छोड़ा। आपने क्या किया, इस खेत का मैक्सिमम तरीके से यूज करने की कोशिश की। वहीं आपने यहाँ पर क्या किया, इसमें आपने बीच में एक चौड़ा सा रास्ता छोड़ दिया, बिल्कुल चौड़ा सा रास्ता। ठीक है, आपने इस खेत के जो कॉर्नर थे उनको भी खाली छोड़ दिया। ठीक है, मतलब आपने इस खेत का कम से कम उपयोग किया। अधिकतम उपयोग तो दूर की बात, आपने बहुत ही, मतलब ये समझो आधे खेत को आपने खाली छोड़ दिया, कॉर्नरों को खाली छोड़ दिया, कॉर्नर बिल्कुल खाली पड़े हुए हैं, बीच में एक चौड़ा सा रास्ता जा रहा है, ठीक है। वहीं दूसरी साइड आप इस खेत का बिल्कुल अधिकतम उपयोग कर रहे हो, आप इसमें एक केवल पगडंडी छोड़ रहे हो आने जाने के लिए, ठीक है, कोई भी कॉर्नर आपने खाली नहीं छोड़ा। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, उस खेत का अधिकतम उपयोग कर रहे हो, जबकि इस खेत में क्या कर रहे हो आप, केवल उस खेत के आधे भाग का उपयोग कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर घनत्व क्या है, ज़्यादा इस खेत का, ठीक है, इस खेत का घनत्व ज़्यादा है। सपोज that यदि मैं पेड़ों के बेस पर बात करूँ तो सपोज that इस खेत में एक लाख पेड़ लगे हुए हैं, ठीक है, वहीं इस खेत में कितने पेड़ लगे हुए, केवल पचास हजार पेड़ लगे हुए हैं। दोनों खेतों का आकार बिल्कुल सेम है, दोनों सेम आकार के खेत हैं। इस खेत में आपने केवल पचास हजार पेड़ उगाए और इसमें आपने एक लाख पेड़ उगा दिए। तो घनत्व ज़्यादा कहाँ पर है, यहाँ पर है पेड़ों का घनत्व, जबकि यहाँ पर क्या है, कम है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहेंगे, फसल संकेंद्रण कहेंगे कि आप एक निश्चित क्षेत्र का एक निश्चित समय में कितना ज़्यादा अधिकतम उपयोग कर रहे हो, क्या कर रहे हो, कितना ज़्यादा अधिकतम उपयोग कर रहे हो, उसको हम क्या कहते हैं, फसल संकेंद्रण कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, फसल संकेंद्रण कहते हैं। फसल संकेंद्रण जलवायु से प्रभ-, सर्वाधिक प्रभावित तो होता है। जो फसल संकेंद्रण है ना, वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है जलवायु से। किससे प्रभावित होता है, जलवायु से प्रभावित होता है। इसके अलावा हम देखते हैं किसी क्षेत्र की स-, फसल सघनता। फसल सघनता का मतलब क्या हुआ कि कितनी ज़्यादा सघन तरीके से आप फसल उगा रहे हो, ठीक है। जब हमने सेटलमेंट ज्योग्राफी पढ़ा था तो वहाँ पर मैंने बस्तियाँ पढ़ाई थी आपको। एक सघन बस्ती होती है, एक प्रकीर्ण बस्ती होती है, एक बिखरी हुई बस्तियाँ होती हैं, ठीक है। सघन बस्तियों में क्या थे कि जो मकान थे वो बिल्कुल आपस में सट कर बने हुए थे, मकानों के बीच में कोई भी खाली स्पेस नहीं था, दो मकानों के बीच में केवल एक दीवार थी, ठीक है। उनको हमने क्या कहा था, सघन बस्ती प्रतिरूप कहा था कि वहां पर मकान बिल्कुल पास पास में बने हुए हैं, बिल्कुल भी खाली स्पेस नहीं छोड़ा हुआ है। वहीं दूसरी साइड जो प्रकीर्ण बस्ती अधिवास था उसमें क्या होता है कि मकानों के बीच में खाली जगह होती है, ठीक है। तो जो सघन बस्ती प्रतिरूप था ना, वो ही पैटर्न होता है किसमें, फसल सघनता में या फसल संकेंद्रण में, ठीक है। किसी क्षेत्र की फसल सघनता या संकेंद्रण को कुछ निम्न कारकों के द्वारा प्रभावित किया जाता है। अब इसमें कारक कौन-कौन से हैं, एक तो धरातल है, ठीक है। अब धरातल फसल सघनता या संकेंद्रण को किस तरीके से प्रभावित करता है। सपोज that आपका ये खेत है, ठीक है। अब इस खेत का जो आधा भाग है ना, वो क्या है, धरातल से बहुत ज़्यादा ऊपर उठा हुआ है, ठीक है। ये आधा भाग है जो धरातल से बहुत ज़्यादा नीचे धंसा हुआ है, और ये जो बीच का भाग है वो बिल्कुल समतल है। वहीं एक खेत ऐसा है जो बिल्कुल समान धरातल पर है, बिल्कुल एक समतल मैदान है।
तो यहाँ पर फसल सघनता ज़्यादा होगी क्योंकि ये बिल्कुल समान एक समरूप या एक क्या है, एक समतल मैदान है। जबकि यहाँ पर फसल सघनता क्या होगी, कम होगी, क्योंकि यहाँ पर धरातलीय असमरूपताएं हैं। ये वाला भाग बहुत ज़्यादा ऊपर उठा हुआ है जिसकी वजह से यहाँ पर फसलें सही ढंग से पैदा नहीं हो पा रही। ये वाला भाग बहुत ज़्यादा नीचे धंसा हुआ है जिसकी वजह से अच्छे से फसलें पैदा नहीं हो पा रही। ठीक है, दूसरा होता है टेम्परेचर। टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा हद तक प्रभावित करता है फसल सघनता को। भाई जहाँ का टेम्परेचर उस फसल के अनुकूल होगा वहाँ पर ऑटोमेटिकली फसल अपनी बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगी। जहाँ का टेम्परेचर फसल के प्रतिकूल होगा तो वहाँ पर फसल बहुत अच्छे से ग्रोथ नहीं करेगी। बहुत सारे पेड़ होंगे जो क्या हो जाएंगे, गल जाएंगे या ख़राब हो जाएंगे, तो उसकी जगह बिल्कुल खाली रह जाएगी। ठीक है, दूसरा आर्द्रता। आर्द्रता भी अनुकूल होनी चाहिए, ये भी बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है। जैसे चाय का पेड़ है, मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, चाय का पेड़ और कॉफ़ी का पेड़, ये दो मात्र ऐसे पेड़ होते हैं जिनके लिए बहुत अधिक बरसात की आवश्यकता होती है। लेकिन उसमें कंडीशन ये है कि उन पेड़ों के पास में पानी भरा हुआ नहीं रहना चाहिए। यदि चाय और कॉफ़ी के पेड़ के पास में पानी भरा रहेगा तो क्या हो जाएगा, पेड़ गल जाएगा। ठीक है, अब लगातार ज़बरदस्त तरीके से बारिश हो रही है, लगातार बारिश हो रही है, पेड़ों के नीचे पानी पानी भरा हुआ है। ठीक है, आपने बहुत सही ढंग से चाय के कॉफ़ी के पेड़ लगाए थे, बिल्कुल आपने जितना ज़्यादा सघन लगाया जा सकता है उतने ज़्यादा सघन आपने पेड़ लगाए थे, लेकिन लगातार बारिश होने की वजह से उन पेड़ों के अंदर क्या भरा रहा, पानी भरा भरा रहा। ठीक है, पानी भरे रहने की वजह से वो चाय और कॉफ़ी के पेड़ थे जो गल गए और वो ख़राब हो गए। ठीक है, अब वो जहाँ जहाँ पर पेड़ खराब हुए वो जगह बिल्कुल खाली हो गई, तो फसल सघनता क्या हो गई, ऑटोमेटिकली कम हो गई। ठीक है, मृदा, भाई मृदा यदि जिस फसल के अनुकूल है, जैसे मैं बात करूं जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी में जो फसल संकेंद्रण है वो लेटराइट मिट्टी की तुलना में ज़्यादा होता है, क्योंकि जलोढ़ मिट्टी है जो गेहूं चावल जैसी फसलों के लिए बहुत ज़्यादा उपयुक्त होती है। ठीक है, तो वहाँ पर चावल और गेहूं की फसल बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ कर पाती हैं जलोढ़ मिट्टी में। वहीं यदि हम लेटराइट मिट्टी में गेहूं और चावल की खेती करेंगे तो वो फसल बहुत अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं करेगी। बहुत सारे पेड़ होंगे जो स्टार्टिंग में उग जाएंगे लेकिन वो बाद में ख़राब हो जाएंगे, वो जहाँ पर वो पेड़ थे वो जगह खाली रह जाएगी। तो लेटराइट मिट्टी में गेहूं और चावल की फसल संकेंद्रण या सघनता क्या है, कम है। वहीं यदि मैं जलोढ़ मिट्टी की बात करूं तो जलोढ़ मिट्टी में चावल और गेहूं की जो फसल संकेंद्रण या जो सघनता है वो बहुत ही ज़्यादा होती है। ठीक है, ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। ठीक है, जलवायु के कारक तापमान और आर्द्रता के कारण फसल की सघनता बढ़ती है। ठीक है भाई, तापमान और आर्द्रता ये यदि अनुकूल है फसल से, आप सपोज that जो फसल बो रहे हो उसके अनुकूल है तापमान और आर्द्रता, तो फसल सघनता का मान बढ़ेगा, और यदि प्रतिकूल है तो फसल सघनता का मान कम होगा। जलवायु दशाएं उपयुक्त होने पर फसल संकेंद्रण अधिक होगा। ठीक है भाई, यदि जलवायु दशाएं फसल के अनुकूल है, तो फसल सघनता या संकेंद्रण का मान बढ़ेगा, और यदि जलवायु दशाएँ फसल के प्रतिकूल है तो जल फसल सघनता या संकेंद्रण का मान ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। अब हम यहाँ पर कुछ उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। शीतोष्ण जलवायु के कारण पंजाब हरियाणा में गेहूँ का उच्च संकेंद्रण पाया जाता है। ठीक है भाई, पंजाब और हरियाणा की हम बात करें, वहाँ पर जलोदय मिट्टी है, क्योंकि पंचगंगा जो पाँच नदियाँ हैं वो पंजाब में बहती हैं। ठीक है, हरियाणा में नहरों के द्वारा, जैसे इंदिरा गांधी नहर है उसके द्वारा वहाँ पर जल उपलब्ध करवाया जाता है, जलोदय मिट्टी है, तो इसकी और शीतोष्ण जलवायु पाई जाती है, तो इसकी वजह से यहाँ पर गेहूँ का संकेंद्रण बहुत ज़्यादा है। शुष्क व अर्धशुष्क जलवायु के कारण राजस्थान में बाजरे का बहुत ही ज़्यादा उच्च संकेंद्रण है। ठीक है, उष्ण जलवायु व काली मृदा के कारण महाराष्ट्र में कपास का उच्च संकेंद्रण है। उष्ण आर्द्र जलवायु व दोमट मृदा के कारण वेस्ट बंगाल में, आसाम में जूट का उच्च संकेंद्रण है। ढलवा भूमि व पोषण आर्द्र जलवायु के कारण आसाम में चाय का और कॉफी का बहुत ज़्यादा उच्च संकेंद्रण होता है। ठीक है, तो कुछ इन एग्जाम्पलों से आप अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। ठीक है, जैसे मैं यदि बात करूँ पंजाब राजस्थान की, राजस्थान में बाजरे की फसल के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है, सरसों के उत्पादन के लिए पूरी भारत में राजस्थान की पहली पोजीशन है, बाजरा उत्पादन में राजस्थान की पहली पोजीशन है, मोटे अनाज के उत्पादन में राजस्थान की पूरे भारत में पहली पोजीशन है। ठीक है, अब यदि मैं राजस्थान में गन्ने की खेती करूँ जिसके लिए राजस्थान की जलवायु कंप्लीटली अनुपयुक्त है, तो ऑटोमेटिकली गन्ने का फसल संकेंद्रण क्या होगा, कम होगा, क्योंकि गन्ने की फसल यहाँ पर सही ढंग से उपज ही नहीं पाएगी। ठीक है, फसल संकेंद्रण का कृषि विकास और नियोजन के ऊपर बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है, ये आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। अब यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं कुछ ऐसी विधियों के बारे में जो फसल संकेंद्रण के निर्धारण की विधियाँ कहलाती हैं, फसल संकेंद्रण के निर्धारण से संबंधित विधियाँ हैं। पहला, फसल संकेंद्रण का निर्धारण, पहली विधि जो कि फ्लोरेंस महोदय के द्वारा दी गई थी। ठीक है, फसल संकेंद्रण के निर्धारण की जो पहली विधि है वो फ्लोरेंस महोदय के द्वारा दी गई थी। फ्लोरेंस किसी प्रदेश में एक उद्यम के अंशदान ज्ञात करने के लिए अवस्थिति लब्धि तकनीक का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, फ्लोरेंस महोदय ने बताया कि किसी प्रदेश में एक उद्यम के अंशदान ज्ञात करने के लिए, एक उद्यम का अंशदान का मतलब है एक कोई भी उद्यम हो सकता है, उसका जो अंशदान है ना उसको ज्ञात करने के लिए अवस्थिति लब्धि तकनीकी का प्रयोग करते हैं। ठीक है, स्थिति जन्य लब्धि विधि कह दो, चाहे अवस्थिति लब्धि विधि कह दो, चाहे लोकेशन कंटेंट मेथड बोल दो, ये किसके द्वारा दिया गया है, फ्लोरेंस महोदय के द्वारा गया दिया गया है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर एक तो बिल्कुल अच्छे तरीके से ये पता होना चाहिए कि लोकेशन कंटेंट मेथड है जिसको हम अवस्थिति लब्धि विधि कहते हैं या स्थिति जन्य लब्धि विधि कहते हैं, ये किसके द्वारा दिया गया है, फ्लोरेंस महोदय के द्वारा दिया गया है।
सन आप मत याद करना, अदरवाइज दिमाग में खिचड़ी बन जाएगी। ठीक है, किसी प्रदेश में एक उद्यम के अंशदान को ज्ञात करने के लिए हम अवस्थिति लब्धि तकनीक का प्रयोग करते हैं। उसके बाद हम थोड़ा आगे डिस्कस करते हैं। यह विधि यह जानकारी उपलब्ध कराने में सक्षम है कि प्रदेश गाँव में समय विशेष पर विभिन्न फसलों के संकेंद्रण क्षेत्र कौन-कौन से हैं। ठीक है, इसके लिए इन्होंने एक सूत्र दिया है। अब आपको देखो क्या-क्या ध्यान रखना है। आपको पहला तो ये पता होना चाहिए कि फ्लोरेंस महोदय के द्वारा लोकेशन कंटेंट मेथड दिया गया था, जिसको हम अवस्थिति जन्य विधि कह देते हैं या अव-, अवस्थिति लब्धि विधि कह देते हैं। ठीक है, किसके द्वारा दी गई थी ये विधि? तो ये विधि फ्लोरेंस महोदय के द्वारा दी गई। ठीक है, किसी उद्यम के अंशदान को ज्ञात करने के लिए, किसी उद्यम के अंशदान को ज्ञात करने के लिए अवस्थिति लब्धि विधि का प्रयोग किया जाता है। ये किसने कहा था? फ्लोरेंस महोदय ने कहा था। और डायरेक्टली आप ये सूत्र याद कर लो, ठीक है, क्योंकि यहाँ से क्रॉस मैचिंग का क्वेश्चन बन सकता है। यहाँ पर चार विद्वानों के नाम लिख देगा, सामने चार सूत्र लिख देगा, क्रॉस मैच करवा लेगा कि कौन सा कौन से से सुमेलित है। ठीक है, तो यहाँ पर अवस्थिति लब्धि का इन्होंने सूत्र दिया था ई सी बटा capital E N divide by T C बटा टी एन। ठीक है, ये इनके द्वारा सूत्र दिया गया। अब इसी सूत्र को आप ये जो भाग है इसको हटा सकते हो। यदि आप इसी से भाग को हटाओगे तो एक रूल है, ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, नीचे वाला ऊपर आ जाएगा, ऊपर वाला नीचे चला जाएगा। ठीक है, या आप इसमें भी कर सकते हो, ये नीचे चला जाएगा, ये ऊपर आ जाएगा। ठीक है, तो फ्लोरेंस महोदय के द्वारा जो सूत्र दिया गया है वो मेनली सूत्र ये है कि कैपिटल ई सी बटा capital E N divide by capital C बटा कैपिटल टी एन। ठीक है, अब इस सूत्र को हम मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। ठीक है, तो ये जो टी एन था ये तो ऊपर आ जाएगा और जो टी सी था वो नीचे चला जाएगा। ठीक है, जैसे मैं आपको कहूँ कि एक बटा एक बटा दो, ठीक है, तो अब इसको आप यदि मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करोगे तो ये इस तरीके से हो जाएगा। चाहे आप इसको ये कह दो और चाहे आप इसको ये कह दो, दोनों बात बिल्कुल एक समान है। ठीक है, दो बटा एक आ जाएगा यहाँ पर, जब दो में आप एक का भाग दोगे तो दो ही आएगा। अब हम चिसोल्म महोदय के बारे में डिस्कस करते हैं। देखो, चिसोल्म ने स्थानीयकरण में गुणांक की सहायता से सापेक्ष प्रादेशिक संकेंद्रण को मापने का प्रयास किया। ठीक है, पहला पॉइंट आपको यहां तक का पता होना चाहिए कि चिसोल्म महोदय ने स्थानीयकरण में गुणांक की सहायता से सापेक्ष प्रादेशिक संकेंद्रण को मापने का प्रयास किया था। मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं कि चिसोल्म महोदय ने स्थानीयकरण में गुणांक की सहायता से सापेक्ष प्रादेशिक संकेंद्रण को मापने का प्रयास किया।
जिसमें किसी उद्यम के अंतर्गत क्षेत्र के स्थानीय, जिसको हम प्रादेशिक कहते हैं, तथा राष्ट्रीय अनुपात के मध्य अंतरों की गणना की जाती है। ठीक है, ये सूत्र आप डायरेक्टली याद कर लो कि चिसोल्म ने स्थानीयकरण में गुणांक की सहायता से सापेक्ष प्रादेशिक संकेंद्रण को मापने का प्रयास किया, जिसमें किसी उद्यम के अंतर्गत क्षेत्र के स्थानीय तथा राष्ट्रीय अनुपातों के मध्य अंतर की गणना की। और इन्होंने सूत्र बनाया कुछ इस तरीके से कि टी सी बटा T N minus sorry E C बटा T N minus T C बटा टी एन। ठीक है, ये सूत्र बनाया गया किनके द्वारा? चिसोल्म महोदय के द्वारा, जिसके बारे में आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद भाटिया महोदय के द्वारा सूत्र दिया गया। तो भाटिया महोदय के द्वारा जो सूत्र दिया गया था वो कुछ इस तरीके से था कि ए फसल का सस्य संकेंद्रण सूचकांक बराबर में घटक क्षेत्र इकाई में ए सस्य के अंतर्गत का क्षेत्र बटा घटक क्षेत्र के सभी फसलों के अंतर्गत क्षेत्र डिवाइड बाई समस्त प्रदेश या देश में ए फसल के अंतर्गत क्षेत्र बटा समस्त प्रदेश या देश के सभी फसलों के संकेंद्रण का क्षेत्र या फसलों का क्षेत्र। ठीक है, तो आप डायरेक्टली इस सूत्र को याद कर लो, ये भाटिया महोदय के द्वारा दिया गया है, किसके संबंध में? फसल संकेंद्रण के संबंध में। ठीक है, फसल संकेंद्रण या फसल सघनता के लिए जसबीर सिंह ने सूत्र दिया कि सी ओ बराबर सी आई बराबर पी ए सी बटा P A R multiply by hundred. ठीक है, ये सूत्र किसके द्वारा दिया गया था? जसवीर सिंह के द्वारा दिया गया था। किसके द्वारा? जसवीर सिंह के द्वारा सूत्र दिया गया था कि सी ओ बराबर सी आई बराबर पी ए सी बटा P A R multiply by hundred. ठीक है, ये जसवीर सिंह का सूत्र है जो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। अब हम सस्य गहनता के बारे में डिस्कस करते हैं कि सस्य गहनता क्या है, किस तरीके से काम करती है, सस्य गहनता से संबंधित कौन-कौन से विद्वान हैं जिन्होंने सस्य गहनता के ऊपर काम किया था। ठीक है, अब देखो सस्य गहनता क्या होती है, जिसको हम क्रॉप इंटेंसिटी बोलते हैं। इसको हम अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं क्रॉप इंटेंसिटी को, कि क्रॉप इंटेंसिटी होती क्या है और किस पैटर्न के ऊपर ये काम करती है। ठीक है, क्रॉप इंटेंसिटी को हम अच्छे तरीके से समझते हैं। देखो <clears throat> एक एक करके पढ़ते हैं हम अच्छे तरीके से। एक वर्ष में, ठीक है, अब एक वर्ष में तीन फसलें बोई जाती हैं। एक तो रबी की फसल होती है जो फिलहाल में है, ठीक है, फिलहाल में रबी की फसल की कटाई हो रही है, जिसमें अक्सर भारत में गेहूं, जौ, सरसों, चना, मेथी जैसी फसलों की उत्पादन किया जाता है।
दूसरा आता है खरीफ की फसल। खरीफ की फसल में बाजरा हो गया, मूंग हो गया, दाल वगैरह हो गई, ठीक है, मक्का हो गई, इनका उत्पादन किया जाता है। तीसरी होती है जायद की फसल, जो रबी और खरीफ की फसल के बीच का टाइम पीरियड होता है। जैसे अब रबी की फसल कटेगी तो अब जायद की फसल उगाई जाएगी। जायद की फसल में सब्जियाँ आती हैं, ठीक है, जैसे तरबूज आ जाएगा, खरबूजा आ जाएगा, मिर्च आ जाएगा, भिंडी आ जाएगी, बैंगन आ जाएंगे, ठीक है। तो अब रबी की फसल कटेगी, उसके बाद जायद की फसल बोई जाएगी, ठीक है, और फिर खरीफ की फसल बोई जाएगी, ठीक है। इन तीनों के बारे में आपको अच्छे तरीके से पता चल चुका होगा। <clears throat> एक वर्ष में किसी कृषि क्षेत्र में सस्यों के अधीन कुल क्षेत्रफल, सस्यों का मतलब क्या है, फसलों के अधीन कुल क्षेत्रफल, जिसमें सस्यों के उत्पादित, जिसमें फसलों के उत्पादित किए, जिसमें फसलों के उत्पादित किए जाने की संख्या शामिल होती है। सस्यों का मतलब है फसलों के उत्पादित किए जाने की संख्या को शामिल किया जाता है कि कितनी फसलें उगाई जा रही हैं, कितनी फसलें बोई जा रही हैं, ठीक है। तो मैं एक बार रिपीट कर रहा हूँ, एक वर्ष में मतलब एक साल में तीनों की तीनों फसलों को शामिल किया जा रहा है, रबी की, खरीफ की और जायद की। किसी कृषि क्षेत्र में सस्यों के अधीन कुल क्षेत्रफल में, ठीक है, सस्यों के अधीन कुल क्षेत्रफल का मतलब हो गया वो क्षेत्र जहां पर फसलें पैदा की जा रही हैं, ठीक है, उसमें जिसमें सस्यों के उत्पादित किए जाने की, जिसमें सस्यों के उत्पादित किए जाने की संख्या शामिल होती है कि कितने फसलें उत्पादित की जा रही है, कौन-कौन सी फसलें उत्पादित की जा रही है, उनकी जो काउंटिंग है, उनकी जो संख्या है ना, उसको इसमें शामिल किया जाता है। किसी निश्चित कृषि क्षेत्र में एक कृषि वर्ष में कितनी बार फसलें उत्पादित की जाती हैं, फसलों की इस आवर्ती को उस क्षेत्र की शस्य गहनता कहा जाता है। फसलों की आवर्ती की बात हो रही है कि कितनी फसलें उगाई जाती हैं। जैसे मैं यहाँ हमारे यहाँ की शस्य गहनता की बात करूँ तो सपोज that ये हमारा खेत है, उसमें हम फिलहाल में किसकी फसल उगा रखे हैं, गेहूं की फसल उगा रखे हैं, ठीक है। गेहूं की फसल एक हो गई, ठीक है। अब हम इसको काट कर सपोज that यहाँ पर उस खेत में हम सब्जी उगाते हैं, ठीक है, तो ये दूसरी फसल हो गई, ठीक है। फिर सब्जी को काट कर फिर हम उसमें क्या उगा देते हैं, कोई तीसरी फसल उगा देते हैं। सपोज that हमने बाजरा डाल दिया, तीसरी फसल हो गई। बीच का जो टाइम पीरियड था उसमें सपोज that हमने धनिया उगा दिया, ठीक है, चौथी फसल हो गई। फिर हमने वापस गेहूं की फसल उगा दी इस खेत में। तो यहाँ पर हमने एक खेत में कितनी फसलें उगाई, कितनी फसलों को हमने रिपीट किया यहाँ पर, तो टोटली कुल मिलाकर हमने एक खेत में चार फसलों को रिपीट कर दिया, ठीक है। तो हमारे खेत की जो शस्य गहनता है ना वो कितनी हुई, चार हुई, कि हमने यहाँ पर चार फसलों को क्या किया, रिपीट किया। पहले हमने गेहूं उगा दिया, फिर हमने कोई सब्जी उगा दी, फिर हमने बाजरा उगा दिया, फिर हमने एक महीने के लिए धनिया या हजारे के फूल उगा दिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे खेत की शस्य गहनता कितनी हो गई, टोटली कुल मिलाकर चार हो गए। ठीक है, इसी तरीके से जैसे आपके खेत की सस्य गहनता हो सकता है कि सपोज that आप केवल दो फसलें पैदा करते हो, आपने एक बार गेहूँ डाल दिया फिर आप बाजरा डाल दोगे, आपने गेहूँ डाल दिया फिर आप मक्का डाल दोगे। ठीक है, आप केवल दो फसलें पैदा कर रहे हो एक साल में, तो आपके खेत की सस्य गहनता कितनी हुई? केवल दो हुई। कितनी हुई? केवल दो हुई। तो ये आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा कि किसी निश्चित कृषि क्षेत्र में एक निश्चित कृषि वर्ष में कितनी बार फसलें उत्पादित की जाती हैं, आप कितनी बार फसलें पैदा कर रहे हो उससे, उसको हम क्या कहते हैं? क्रॉप इंटेंसिटी कहते हैं, सस्य गहनता कहते हैं। फसलों की इस आवर्ती को ही उस क्षेत्र की सस्य गहनता कहा जाता है। इसको हम अक्सर प्रतिशत में व्यक्त करते हैं, परसेंटेज के द्वारा इसको रिप्रेजेंट किया जाता है, प्रतिशत के द्वारा इसको व्यक्त किया जाता है। सस्य गहनता बराबर सकल बोया गया क्षेत्र बटा कुल बोया गया क्षेत्र। ठीक है, सकल बोया गया क्षेत्र बटा कुल बोया गया क्षेत्र गुणा सौ, ये सस्य गहनता का सूत्र है। आप इसको डायरेक्टली ऐसे कैसे याद कर लो कि जीसीए सकल बोया गया क्षेत्र बटा एनएसए मतलब कुल बोया, बोया गया क्षेत्र। ठीक है, तो सकल बोया गया क्षेत्र बटा कुल बोया गया क्षेत्र मल्टीप्लाई सौ, ये किसका सूत्र है? सस्य गहनता का सूत्र है। आप इसको डायरेक्टली ध्यान रख सकते हो। ठीक है, इसको बहुत ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं है। कभी क्वेश्चन ये नहीं पूछेगा कि एक न्यूमेरिकल टाइप का क्वेश्चन दे दिया फिर उसमें आप मैथमेटिकल डाटाओं को सॉल्व कर रहे हो, कभी नहीं आएगा ऐसा क्वेश्चन। डायरेक्टली ये पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा सूत्र सस्य गहनता से संबंधित है, चार सूत्र लिख देगा। ठीक है, सस्य गहनता को हम प्रतिशत में मापते हैं, जो कि अक्सर 100 से लेकर 300 प्रतिशत के बीच में रहता है। सस्य गहनता का जो मान है वो 100 परसेंट से लेकर 300 परसेंट के बीच में रहता है। यह जितना ज़्यादा अधिक होगा या जितना अधिक होगा उस क्षेत्र की सस्य गहनता भी उतनी ही ज़्यादा उच्च होगी। ठीक है, सस्य गहनता का जो प्रतिशत वैल्यू है 100 से और 300 के बीच में रहती है। अब ये जो प्रतिशत वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी सस्य गहनता उतना ही अधिक होगा। ठीक है, उदाहरण के लिए हम एक प्यारा सा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि एक किसान के पास 20 बीघा जमीन है, ठीक है, और जिसे वह तीन बार फसलों के अधीन रखता है। 10 बीघा में उसने जायद की फसल बो दी, ठीक है, 15 बीघा में उसने रबी की फसल बो दी, 13 बीघा जमीन में उसने खरीफ की फसल बो दी। ठीक है, तो कितना हुआ टोटली कुल मिलाकर मान भाई 10 प्लस 15 प्लस 13 टोटल 38 हो गया। ठीक है, तो 38 टोटल उसकी ज़मीन कितनी थी, 20 बीघा ज़मीन थी। ठीक है, टोटल उसकी ज़मीन कितनी थी, 20 थी। जैसे मैंने अभी अपने खेत का एग्जाम्पल लिया, भाई मेरे हमारे 5 बीघा का एक खेत है, कितना है, 5 बीघा का एक खेत है। हमने 5 के 5 बीघा में पहले गेहूं की फसल बो दी, ठीक है, 5 बीघा में हमने गेहूं की फसल बो दी, पाँच दो बीघा में हमने सब्जियां बो दी, सब्जी, ठीक है। फिर हमने क्या किया, पाँच बीघा में बाजरा बो दिया, बाजरा, ठीक है। फिर हमने क्या किया, एक बीघा में हजारा लगा दिया, ठीक है। टोटल हमारी साल में हमने क्या किया, इस खेत में चार फसलें पैदा की, ठीक है। तो पाँच दो सात, सात और पाँच बारह और एक तेरह, मतलब हमारे जी सी ए सकल बोया गया क्षेत्र का मान कितना आया, तेरह आया, ठीक है। हमारा नेट बोया गया क्षेत्र मतलब हमारी जमीन कितनी थी, केवल पाँच बीघा थी, गुणा सौ, ठीक है। अब आप इसको सोल्व कर लो, पाँच का भाग जब तेरह में दोगे तो दो बार जाएगा, बचा तीन, इसके पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। तीन तो छः पंजू तीस गुणा सौ, ठीक है। तो ये वैल्यू निकल कर कितनी आएगी, दो सौ साठ आएगी। कितनी आएगी, दो सौ साठ आएगी। तो हमारे सस्य गहनता कितनी आ गई, दो सौ साठ आ गई। कितनी आई, दो सौ साठ आई। इसी तरीके से आपके एरिया में आ जाएगी। सपोज that हम ये हजारा की खेती नहीं करते तो ये कितना आता मान, बारह आता, ठीक है। तो फिर बारह के हिसाब से कैलकुलेट हो जाता। तो अब ये भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा एग्जाम्पल के द्वारा, जिसका हमने यहाँ पर उपयोग किया है। अब सस्य गहनता के ऊपर अलग-अलग विद्वानों ने काम किया है, उनके बारे में हम जान लेते हैं। सबसे पहले हम आर आर त्रिपाठी महोदय के बारे में डिस्कस करते हैं। त्रिपाठी ने सस्य गहनता के स्थान पर कृषि गहनता शब्द का प्रयोग किया था। ये आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है कि जो आर आर त्रिपाठी महोदय थे, इनके इन्होंने सस्य गहनता के स्थान पर कृषि गहनता शब्द का प्रयोग किया था और इन्होंने सूत्र दिया था कि कृषि गहनता बराबर जी बटा एन मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, ठीक है। ये सूत्र किसके द्वारा दिया गया था, त्रिपाठी के द्वारा। त्रिपाठी महोदय ने सस्य गहनता के बजाय कृषि गहनता शब्द का प्रयोग किया था। उसके बाद हम बात करते हैं जसवीर सिंह के बारे में। जसवीर सिंह ने क्या और किस तरीके से किया। जसवीर सिंह ने सस्य गहनता के स्थान पर भूमि उपयोग क्षमता शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है भाई। आपको ये अच्छे तरीके से पता होना चाहिए कि त्रिपाठी महोदय ने सस्य गहनता के स्थान पर कृषि गहनता शब्द का प्रयोग किया, जसबीर सिंह ने सस्य गहनता के स्थान पर भूमि उपयोग क्षमता शब्द का प्रयोग किया, ठीक है। अब यहाँ पर हम भारत के संदर्भ में सस्य गहनता को देखते हैं। सबसे ज़्यादा सस्य गहनता वाले यदि हम राज्यों की बात करें तो सबसे ज़्यादा सस्य गहनता पंजाब की है, दूसरे नंबर पर हिमाचल प्रदेश की है, तीसरे नंबर पर हरियाणा की है, ठीक है। आप केवल इतना इस तरीके से ध्यान रख लो कि भारत में सबसे ज़्यादा सस्य गहनता वाला जो राज्य है वो पंजाब है, फिर हिमाचल प्रदेश और फिर हरियाणा है, ठीक है। किसी क्षेत्र की सस्य गहनता जितनी ज़्यादा होगी वहाँ का प्रति हेक्टेयर उत्पादन भी सर्वाधिक होगा, ठीक है। क्योंकि वहां पर क्या हो रहा है भाई, सब जब सस्य गहनता का मान ज़्यादा हो रहा है मतलब उस जमीन का क्या हो रहा है, उपयोग ज़्यादा हो रहा है। जब उपयोग ज़्यादा होगा तो प्रति हेक्टेयर उत्पादन ज़्यादा होगा ही होगा। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि हमने क्या किया, हमने पाँच बीघा ज़मीन को टोटल चार फसलों के रूप में उपयोग लिया हमने, ठीक है। सपोज that आप उस पाँच बीघा ज़मीन में क्या किया भाई, दो कंडीशन बन रही है यहाँ पर। सस्य गहनता को मैं समझाता हूँ। हमारे पाँच बीघा ज़मीन है और आपके पाँच बीघा ज़मीन है। हमने पाँच बीघा ज़मीन में क्या किया, पहले गेहूँ उगा दिया, ठीक है, पाँच बीघा में गेहूँ लगा दिया। फिर हमने तीन बीघा में सब्जी उगा दी, ठीक है।
ठीक है, तीन बीघा में सब्जी उगा दी, फिर बाजरा उगा दिया पाँच बीघा में, ठीक है, फिर पा चार बीघा बीघा में हमने हजारा लगा दिया, हजारा के फूल, हजारे के फूल, ठीक है, चार बीघा में। वहीं पर आपने क्या किया, आपने चार बीघा में गेहूं उगाया, एक बीघा हमने आपने खाली छोड़ दी, ठीक है। उसके बाद में आपने बाजरा उगाया, बाजरा आपने पाँच की पाँच बीघा में उगा दिया, ठीक है। भाई आपके साइड सपोज that पानी की कमी थी, गेहूं की फसल को पानी उचित मात्रा में चाहिए, आपको लगा कि यार पाँच की पाँच बीघा को हम सिंचित नहीं कर पाएंगे, इसलिए चार बीघा में हम गेहूं उगा देते हैं, एक बीघा को खाली छोड़ देते हैं। बाजरे की फसल को बहुत ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं रहती, इसलिए आपने पाँच के पाँच बीघा में बाजरा उगाया, आपने कोई फसल पैदा नहीं की इसके अलावा। तो हमने पाँच बीघा ज़मीन का हमारा जो सकल बोया गया क्षेत्र उसका मान कितना आएगा, पाँच तीन आठ आठ और पाँच तेरह और चार सत्रह आया, ठीक है। वहीं आपके पाँच बीघा मान जो पाँच बीघा जमीन थी उसका सकल बोया गया क्षेत्र मान कितना है, केवल नौ आया, ठीक है। अब सत्रह बटा पाँच गुना सौ, ठीक है, वहीं आप कैलकुलेट करो नौ बटा पाँच गुना सौ, ठीक है। तो भाई यहाँ पर शस्य गहनता का मान बहुत ज़्यादा आएगा, मतलब यहाँ पर प्रति हेक्टेयर उत्पादन भी ज़्यादा आएगा, ठीक है। यहाँ पर शस्य गहनता का मान कम है, नौ है केवल ही, ठीक है, तो यहाँ पर ओवरऑल भी कम आएगा, सकल बोया गया क्षेत्र नौ है तो यहाँ पर शस्य गहनता का मान भी कम आएगा, तो प्रति हेक्टेयर उत्पादन भी कम आएगा, ठीक है। तो ये आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। कृषि भूमि उपयोग से संबंधित कुछ सिद्धांत जिनको हम एक बार अच्छे तरीके से देख लेते हैं, ठीक है। तो ये आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आया कि नहीं आया, एक बार आप जल्दी जल्दी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि शस्य गहनता आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आया कि नहीं आया। शस्य गहनता के लिए कृषि गहनता शब्द का प्रयोग किसने किया, शस्य गहनता के लिए भूमि उपयोग क्षमता शब्द का प्रयोग किसने किया, ये भी आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से पता होना ही चाहिए। अब हम आगे पढ़ते हैं कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सिद्धांत जिनके बारे में, जो कि कृषि भूमि उपयोग से संबंधित हैं, इनको हम अच्छे तरीके से समझते हैं।